देखो question है कि the function f satisfies the functional equation 3fx plus f of x plus 59 upon x minus 1 equal to 10x plus 30 for all real x not equal to 1 ठीक है then the value of f of 7 is 8 4 minus 8 or 11 तो देखो question में हमें एक function fx दिया है ठीक है और ये पूचा है कि value of f of 7 कितना होगा ठीक है तो इस question को देखते हैं इसमें सबसे पहले functional equation क्या given है 3fx plus 2 times f of x plus 59 upon x minus 1 equals to 10x plus 30 ठीक है अब एक काम करते हैं इसमें इस question में हम सबसे पहले x equal to 7 रखते हैं तो x जैसे आप 7 रखोगे तो ये क्या हो जाएगा 3 times f of 7 plus 2 times f of देखो यहां कितना बनेगा 59 59 plus 7 कितना हो जाएगा 66 66 upon 7 minus 1 6 66 upon 6 बनेगा ये 66 upon 6 is 11 equals to 7 यहां रखा तो ये कितना हो गया 70 plus 30 100 let us say this is our equation 1 अब हमें यहां से क्या समझ में आ रहा है कि ये किसमें equation आ रही है f of 7 और f of 11 में तो हमें f of 7 चीए तो f of 7 कैसा हैगा अगर f of 11 किसी तरह eliminate हो तो एक काम करते हैं अब हम x को 11 put करते हैं x को अगर मैं 11 put करूंगा तो ये कितना हैगा 3 times f of 11 plus 2 times आप देखो यहां पिक्या आएगा जैसे आपने 11 put किया तो ये कितना हो जाएगा 70 ये 70 हो गया उपर 59 plus 11 और नीचे क्या हो गया 11 minus 1 10 तो ये 70 upon 10 लिखा है यानि f of 7 लिखाईगे ठीक है अब यहां 11 रखो तो ये कितना हो गया 110 plus 30 140 question solve हो गया अब देख गया यहां से इन दोने equation से f of 11 easily eliminate कर सकते हैं f of 11 को eliminate करके f of 7 निकाल लेंगे तो एक काम करते हैं equation 1 से या फिर चलो equation 1 से f of 11 की value देखते है equation 1 से f of 11 की value कितनी होगी 100 minus 3 f of 7 upon 2 ये कहां से आई from equation 1 ठीक है अब इस value को हम put करते है equation 2 में f of 11 की जगे ठीक है तो equation 2 ये रही इसमें f of 11 की जगे ये put करता हूं तो 3 times this यानि 300 minus 9 times f of 7 upon 2 plus 2 times f of 7 is 140 अब basically इसको solve करना रह गया है तो देखो यहां से कितना है गया इस 2 को LCM में लेंगे 300 minus 9 f of 7 plus 4 f of 7 तो minus 9 plus 4 minus 5 f of 7 और ये 2 उदर जागे कितना हो गया 280 तो यहां से 5 of 5 f of 7 कितना आगया 20 तो f of 7 कितना आगया मेरे पास 4 तो ये question समझे में आया कैसे किया b option होगा answer सबसे पहले x को 7 डाला फिर x को 11 डाला तो इससे क्या हुआ हमारे पास f of 7 और f of 11 में दो equation आगई और f of 11 को मने eliminate करके f of 7 निकल लिया